हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ, साइज रिडक्शन के अंतर्गत जो मिल्स होती हैं उससे क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका सेमेस्टर एग्जाम हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, GPAT Exam हो, Pharmacist Exam हो। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा HAMMER MILL। जी हाँ, HAMMER MILL बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है। आज हम देखेंगे HAMMER MILL होता क्या है, उसका Principle समझेंगे, उसका Construction समझेंगे, Working, Uses, Advantage, Disadvantage, हर एक चीज HAMMER MILL से रिलेटेड जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको बहुत ही आसान भाषा में आज हम समझने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा और वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर Share कीजिएगा। So dear student, HAMMER MILL होता क्या है? HAMMER MILL मेनली क्या होता है, एक साइज रिडक्शन का इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि बड़े पार्टिकल को छोटे पार्टिकल में तोड़ता है, कन्वर्ट करने का काम करता है। किस प्रकार से करता है, क्या Construction है, चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर। सबसे पहले आप देखोगे कि HAMMER MILL होता क्या है। जी हाँ, इंट्रोडक्शन में आप देखोगे कि जो HAMMER MILL है एक हाई एनर्जी प्रोसेस होती है। किसकी? पार्टिकल साइज को रिड्यूस करने के या पार्टिकल साइज को कम्युनिट करने की, है ना। यानी कि पार्टिकल साइज को रिड्यूस करना, पार्टिकल साइज को कम्युनिशन करना, किसके द्वारा? बाय इंपैक्ट के द्वारा। जी हाँ, रैपिडली जो मूविंग हैमर होते हैं, हथौड़ा होता है उसमें, वो क्या करेगा, बहुत तेजी से रिवोल्यूट करेगा, घूमेगा और पार्टिकल जो आता है उसको इंपैक्ट डालता है, उस पर एक रिजिड फोर्स लगाता है। फोर्स लगाने से जो हमारा रैपिडली मूविंग हैमर का फोर्स लगेगा तो पार्टिकल हमारा नीचे से छन के छोटा हो जाएगा और सीव लगी होती है वहां से अलग हो जाएगा। सिंपल, अभी आपको डायग्राम भी बताएंगे। देखिए, जैसे एक हमारा एक हॉपर हो गया, यहाँ पे हॉपर से बड़े-बड़े पार्टिकल जाते हैं और यहाँ पे जो एक शाफ्ट लगा हुआ है, शाफ्ट से क्या है, ढेर सारे हैमर, 4 से 8 हैमर जुड़े हुए होते हैं, जो हैमर बहुत ही तेजी से रिवोल्यूट करते हैं और इस पार्टिकल को वो क्या करते हैं, इंपैक्ट डालेंगे, पार्टिकल छोटे-छोटे पार्टिकल में पार्ट्स में टूटेगा। और यहाँ पे जो स्क्रीन लगी होती है, जो हमारा छननी कह लीजिए या सीव लगी होती है, उससे क्या होगा, पार्टिकल नीचे छन के अलग हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो एक तरह से इंट्रोडक्शन हो गया। Principle देख लेते हैं, Principle से क्वेश्चन पूछा जाता है मल्टीपल चॉइस में डियर। तो जो HAMMER MILL होता है इंपैक्ट पे के Principle पे, किसके Principle पे वर्क करेगा डियर? इंपैक्ट। क्यों? क्योंकि एक तरह से जो हथौड़ा होता है, हथौड़ा वो पार्टिकल पे इंपैक्ट डाल रहा है, एक रिजिड फोर्स लगा रहा है। किसके किसके बीच में इंपैक्ट लग रहा है डियर? रैपिडली मूविंग जो हैमर है जो कि रोटर पे माउंटेड है और जो पाउडर मटेरियल या जो पार्टिकल है जिसको छोटा करना है उसके बीच में इंपैक्ट लगेगा तो हमारा यहाँ पे साइज घट जाएगा। हमें अंततः करना क्या है कि साइज को घटाना है, साइज को रिडक्ट करना है डियर। फिर उसके बाद हम बात करेंगे Construction. जी हाँ, Hammer Mill के अंतर्गत क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या-क्या चीजें उसके अंतर्गत रहती हैं। सबसे पहले यहाँ पे होगा क्या, एक फीड हॉपर होगा। जी हाँ, एक फीड हॉपर होगा जहां से पार्टिकल क्या होगा, अंदर जाएगा उस इंस्ट्रूमेंट में। फिर इस हॉपर से होते हुए जो बड़े-बड़े पार्टिकल्स हैं अंदर जाएंगे। फिर यहाँ पे जो शाफ्ट पे हैमर में जो हमारा मूव कर रहा है, हैमर मूव कर रहा है, वो क्या करेगा, अपने मूवमेंट से जो हथौड़ा है वो इंपैक्ट डालेगा। जब पार्टिकल इसमें टूटेंगे, छोटे होंगे, फिर जो कम टूटे हैं इस के इसमें क्या होगा, अगेन वो क्या करेंगे, घूमेंगे और टूट के इसमें जो स्क्रीन लगी हुई है यहाँ से छन के नीचे आ जाएंगे। इस तरीके से ये प्रोसेस चलती रहती है और हम, हमारा Hammer Mill पार्टिकल्स को क्या करता है, रिड्यूस करता रहता है। तो मेनली हम देखेंगे क्या-क्या चीजें इसके Construction में बताई गई है। सिंपली एक मेटल की केसिंग होगी डियर, जिसमें चार या चार से अधिक, चार छह आठ क्या होते हैं, हैमर अटैच होते हैं इस इनक्लोज सेंट्रल शाफ्ट में। इस इनक्लोज सेंट्रल शाफ्ट में चार या चार से अधिक जो हैमर होंगे वो यहाँ पे लगे हुए होंगे। फिर जो लोअर पार्ट होता है हैमर का, जी हाँ, जो केसिंग का लोअर पार्ट होगा वो स्क्रीन कह लीजिए, सीव कह लीजिए, छलनी कह लीजिए, वो लगा होता है, जिससे मटेरियल क्या होगा डियर, पास हो जाएगा, जिससे मटेरियल छोटा होके पास हो जाएगा। देन उसको एक सुटेबल रिसीवर में क्या करते हैं, यहाँ पे रिसीवर लगा दीजिए, वहां पे हम छोटे पार्टिकल को कलेक्ट कर लेते हैं। फिर क्या होगा, जो हमारा साइज रिडक्शन यहाँ पे क्या होता है, अगर छलनी के नीचे उस साइज के पार्टिकल आ रहे हैं, यानी कि हम जिस साइज का पार्टिकल चाह रहे हैं हमें मिल गया। फिर क्या होता है, साइड ऑफ केसिंग पे एक फीड हॉपर यहाँ पे लगा हो सकता है। फीड हॉपर पहले ऐसे वर्टिकली हो सकता है, फिर ऐसे हॉरिजॉन्टली जा सकता है। ऐसा हमारा होता है डिजाइन एक तरह से किसका, Hammer Mill का डियर, किसका, Hammer Mill का। अब हम बात करेंगे Working की। जी हाँ, Hammer Mill कैसे वर्क करता है, सिंपल है। सिंपल क्या है भैया कि जो हैमर होता है वो कंटिन्यूअस मोशन में क्या करता है, रोटेट करता है, है ना। ये शाफ्ट मोटर से जुड़ा होगा और ये रोटेट करेगा। जब ये रोटेट करेगा तो हैमर भी रोटेट करेगा। फिर जब पार्टिकल आएगा बड़ा बड़ा तो हैमर क्या डाल दिया, इंपैक्ट डाल दिया। अब ये जो रोटेशन की स्पीड हो रही है, जी हाँ, रोटेशन की स्पीड ही तो पार्टिकल कितना बेहतरीन, कितना अच्छे से साइज रिडक्ट हो रहा है वो डिसाइड करेगा। देखिए जो हमारा रोटेशन की स्पीड है 8000 से 15000 रिवोल्यूशन पर मिनट, जी हाँ, आठ से पंद्रह हजार आरपीएम पे अगर कोई चीज घूमेगी तो आप सोच लीजिए पार्टिकल कितना अच्छे तरीके से वहां टूटेगा। फिर क्या होता है, जो हॉपर होगा वो हमारा फीड मटेरियल को फीड करने के लिए यूज किया जाता है। फिर जो मटेरियल हॉपर से पहले वर्टिकली आते हैं, पहले बताया ना हॉपर ऐसे वर्टिकली होगा, फिर ऐसे हॉरिजॉन्टली जाके फिर इस केसिंग में जो हैमर लगे हुए होते हैं उससे हमारा क्या होगा, इंपैक्ट लगेगा। फिर क्या होता है, हॉपर पहले वर्टिकली रहेगा, देन हॉरिजॉन्टली पार्टिकल को फीड करेगा। फिर क्या होगा डियर, जब फीड मटेरियल स्ट्राइक्स करेगा, यानी कि जो पार्टिकल हैमर से टकराएगा तो मटेरियल क्या होगा, स्मॉलर पीसेस में, स्मॉलर पार्टिकल में टूट जाएगा। क्लियर है डियर? वहां पे मटेरियल स्मॉलर पार्टिकल में टूट जाएगा और टूटने के बाद वहां जो नीचे स्क्रीन लगी थी, जो सीव लगा था, उससे पार्टिकल नीचे रिसीवर में कलेक्ट हो जाएगा। यही पूरा सिंपल सा प्रोसेस है, सिंपल सी Working है आपके HAMMER MILL की डियर। क्लियर हो गया होगा आई होप। फिर हम बात करते हैं HAMMER MILL का कुछ एडवांटेजेस होगा, कुछ डिसएडवांटेजेस होगा। सबसे पहले HAMMER MILL भैया इजी टू सेटअप है, डिसमेंटल करना, सेटअप करना और क्लीन करना बहुत इजी होता है, इसका एक्शन बहुत रैपिड होता है। फिर ये बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल का साइज घटाने में, उसको ग्राइंड करने में बहुत ही हेल्पफुल माना जाता है और ये एक स्मॉल स्पेस में सिचुएट हो जाता है, वहां से ये Working करने लगता है। साथ ही साथ वर्साटाइल होता है, मतलब जो स्पीड होगी हैमर की, जो नीचे स्क्रीन का साइज होगा वो हम चेंज कर सकते हैं अपनी नीड के हिसाब से, अपने जो पार्टिकल चाहिए उसके हिसाब से। कुछ अब भैया डिसएडवांटेज की बात कर ले, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि जब HAMMER MILL चलता है तो वहां पे हीट बिल्डअप होगी, यानी कि थोड़ा सा हीट बिल्डअप होने से जो थर्मोलेबाइल सबस्टांस है, जो हीट सेंसिटिव सबस्टांस है, उनमें प्रभाव पड़ेगा, वो डिग्रेडेट होने लगेंगे। साथ ही साथ HAMMER MILL can not be employed to, जी हाँ, किस मटेरियल के लिए, स्टिकी मटेरियल हो गए, फाइब्रस मटेरियल हो गए, बहुत ज्यादा हार्ड मटेरियल हो गए, तो उसको ये घटा नहीं पाता, उसका साइज रिडक्ट नहीं कर पाता। साथ ही साथ जो नीचे स्क्रीन लगी होती है हैमर के अंदर, वो जम सकती है, क्लॉग हो सकती है, वो जाम हो सकती है। ये कुछ डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस आपके सामने हो गए। अब हम बात करेंगे डियर यूजेस की। जी हाँ, यूजेस क्या है और कौन-कौन से वेरिएंट आते हैं। तो मेनली जो ब्रिटल मटेरियल होता है वो इंपैक्ट के द्वारा, हैमर के द्वारा क्या होता है, जो इंपैक्ट लगता है वो उससे इजिली टूट जाता है। साथ ही साथ जो फाइब्रस मटेरियल होते हैं वो हमारा टूट जाता है। Best reduce in size by cutting edges, जी हाँ, जो उस पे एज होते हैं, हैमर के एज होते हैं ना ऐसे करके, तो वो उस जो फाइब्रस मटेरियल भी होंगे वो भी हमारा कट हो जाएंगे। साथ ही साथ जो हमारा फूड प्रोडक्ट होगा उसकी ग्राइंडिंग में, उसके साइज रिडक्शन में HAMMER MILL यूज किया जाता है। पाउडर के प्रोडक्शन में HAMMER MILL यूज होता है, मटेरियल का साइज घटाने में HAMMER MILL, मतलब कुल मिला जुला के पार्टिकल का मटेरियल का साइज घटाना है तो HAMMER MILL एक तरह से बेस्ट ऑप्शन होता है। क्लियर है डियर? HAMMER MILL के कुछ वेरिएंट्स आते हैं, इससे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भैया स्टॉक्स टोर्नेडो मिल के नाम से आता है और फिट जैप पैट्रिक कम्युनिटिंग मशीन फिट्स मिल के नाम से आता है, माइक्रो पल्वराइजर और हैमर क्रशर भी हमारा इसका वेरिएंट होता है। सो डियर स्टूडेंट, ये थे आपके HAMMER MILL। जी हाँ, HAMMER MILL जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। हर साल एग्जाम में, सेमेस्टर एग्जाम जैसे थर्ड सेमेस्टर की बात की जाए तो उनके इंजीनियरिंग में आता है, और डी फार्मा की बात की जाए तो उनके सुटिक्स में HAMMER MILL का आना बहुत ही तय होता है। सो डियर स्टूडेंट, उम्मीद होगी आपको HAMMER MILL इस वाली क्लास में समझ में आया होगा। अगला जो हमारा क्लास होगा, अगले क्लास में हम बाल मिल, जी हाँ, साइज रिडक्शन का एक और इंपॉर्टेंट मिल बाल मिल के बारे में आपको जानकारी देंगे कि जानकारी आपको कैसी लगी, समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ऐसे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में डियर, किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.